नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Dhanraj shorthand academy steno classes में। दोस्तों, आज का हमारा डिक्टेशन है आशुलिपि हिंदी व्यवहारिक परीक्षण O P Shukla ITI Hindi dictation, गति 100 शब्द प्रति मिनट। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज के डिक्टेशन पाँच सेकंड बाद। स्टार्ट। उपाध्यक्ष महोदय, मैं माननीय सदस्य को इस बात के लिए बधाई देता हूँ कि उन्होंने इस माननीय सदन का ध्यान देहातों की तरफ दिलाया और उन्होंने यह अनुभव किया कि इस वक्त तक देहातों के अंदर बहुत कम काम हुआ है। जैसा कि आज प्रातःकाल ही एक अखबार ने लिखा था, देहातों के अंदर केवल पाँच प्रतिशत लोग ऐसे हैं जिनका कि एक रुपया रोज का भी खर्च नहीं है, बल्कि एक रुपये से भी कम खर्च है। इस समय देहातों की जो आबादी है वह सरकारी अनुमान के अनुसार अड़तालीस करोड़ है, जबकि शहरों की आबादी केवल दस करोड़ है। लेकिन देहातों के अंदर लोगों की कोई खास बढ़ोतरी नहीं हुई है। जहाँ तक योजना आयोग का सवाल है और जहाँ तक मेरा विचार है, मैं यह समझता हूँ कि योजना आयोग को हर एक क्षेत्र के अनुसार ही योजना बनानी चाहिए। ख़ास तौर पर जहाँ तक पहाड़ी इलाकों का सवाल है, हम हमेशा से यह कहते रहे हैं कि पहाड़ी इलाकों की जो योजना है वह पूरे देश की योजना के साथ नहीं होती है, न चल सकती है। विराम। हमारा दुर्भाग्य है कि इस समय तक योजना आयोग के अंदर इस बात की तरफ किसी ने ध्यान नहीं दिया। होता क्या है कि जो योजना आयोग का प्रारूप कार्यालय में बैठे लोग करते हैं उसी को सारे लोगों को दे दिया जाता है, उस पर कोई गंभीरता से विचार नहीं करता। जैसा कि मैं पहले ही कह चुका हूँ कि जो चीज़ हमारे सामने हमारे यहाँ चलने वाली नहीं है, उस पर क्यों पैसा खराब किया जाता है। यह ठीक है कि चौथी योजना में कृषि पर काफ़ी ज़ोर दिया गया था और दिया भी जाना चाहिए था, लेकिन जैसा कि अभी हमारे विरोधी पक्ष के साथी ने कहा, हिंदुस्तान एक कृषि प्रधान देश है और यह शर्म की बात है कि हम लोग अपने खाने के लिए भी अनाज दूसरे मुल्कों से मांगते रहे और उस पर करोड़ों अरबों रुपया बर्बाद करते रहे। हमने अपने किसानों को पैदावार बढ़ाने के लिए प्रोत्साहित नहीं किया। हमने अपने देश में खाद तैयार करने के कारखाने नहीं लगाए। उसका नतीजा यह हुआ कि हमारे कृषि वैज्ञानिकों की खोजों से और नए बीजों से अनाज का उत्पादन काफ़ी बढ़ा है, लेकिन उसके लिए हमें आज भी खाद विदेशों से आयात करनी पड़ती है। उस पर हम करोड़ों रुपया आज भी खर्च कर रहे हैं। पैरा। जहाँ तक पहाड़ी इलाकों का प्रश्न है, वहाँ पर सिंचाई के साधन न होने से उत्पादन बढ़ाना संभव नहीं है। वहाँ पर हमारी बीज की नई किस्में और विदेशी खाद काम नहीं करती है, क्योंकि उसके लिए समय पर पानी चाहिए। इसलिए वहाँ के लिए हमें अलग से योजनाएँ बनानी चाहिए। हम सभी जानते हैं कि सात हज़ार या आठ हज़ार फीट की ऊंचाई पर हम अच्छी फ़सलें नहीं ले सकते हैं। वहाँ पर ज़्यादातर हम फलों की पैदावार ले सकते हैं। वहाँ पर हम पेड़ लगाकर अमूल्य लकड़ी पैदा कर सकते हैं। उसके लिए सबसे ज़रूरी चीज़ सड़कों की है। पूर्ण विराम। आशा करते हैं आप सभी को डिक्टेशन पसंद आई होगी, तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।